किसान भाइयों, आप सभी का Desi Jamidar चैनल पर फिर से स्वागत है। तो किसान भाइयों, हमारे जो साथी हैं हर साल खेती बाड़ी करते टाइम किसी न किसी प्रॉब्लम का सामना करते हैं। कभी सफ़ेद मक्खी जो कपास में नुकसान कर देती है, कभी धान वगैरह में बीमारी आ जाती है। तो कुछ बीमारियां ऐसी होती हैं जो प्राकृतिक होती हैं और कुछ बीमारियां ऐसी होती हैं जो हमारे किसान भाइयों को समझ ना होने की वजह से उन बीमारियों से ग्रस्त हो जाती हैं उनकी फसलें। तो आज जो हम बात करने वाले हैं, आज हम बात करेंगे पौधों में जो सत्रह जरूरी पोषक तत्व होते हैं उनके बारे में। तो ये लगभग पोषक तत्वों के बारे में कंपनियां हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं, जानकारी देती रहती हैं, परंतु वो थोड़ा टेक्निकल टर्म में, इंग्लिश में या अन्य भाषाओं में समझाते हैं। तो हमारे किसान भाई जो कम पढ़े लिखे हैं उनको देसी भाषा में जब तक ना समझाएं उनको समझ में नहीं आती है। तो इसलिए हमने हमारे किसान भाइयों को समझाने के लिए आज ये एक स्लाइड बनाई है जिसमें बिल्कुल देसी भाषा में हम समझाएंगे कि पोषक तत्व सत्रह कौन से कौन से और उनका क्या महत्व है पौधों की गुणवत्ता और जो भी जरूरतें होती हैं उनको पूरा करने के लिए। तो किसान भाइयों, ये जो सेशन हम शुरू कर रहे हैं हमारे Desi Jamidar पे, इसमें काफ़ी दिनों तक एजुकेशनल एक सेशन चले चलाएंगे हम, जिसमें ग्रुप्स में बनाएंगे, part one, part two, part three, part four ऐसे बनाएंगे। अगर आप लोगों को पसंद आता है, समझ में आता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए ताकि हम आने वाली वीडियो हैं वो कंटिन्यू रखें। ये जो सीरीज़ है एजुकेशन की, शिक्षा की, वो हम लगातार चालू रख पाएँ। आगे चलने से पहले अगर आपने Desi Jamidar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो जो आज का पहला विषय है वो है पौधों में पोषक तत्व क्या हैं एवं कौन-कौन से वो पोषक तत्व हैं जिनकी पौधों को जरूरत होती है। तो किसान भाइयों, सबसे बड़ी बात और पहली बात तो यही है कि जैसे इंसानों को पोषक तत्वों की जरूरत होती है, ऐसे ही पौधों को भी पोषक तत्वों की जरूरत होती है। अपना जीवन बनाए रखने के लिए, अपने पौधों से फल देने के लिए, फूल बनाने के लिए, पौधों की बढ़वार बनाने के लिए। तो जो पोषक तत्व हैं उनका महत्व क्या है? सबसे पहले पौधों की वृद्धि बनाए रखने के लिए पोषक तत्वों का बहुत महत्व होता है। अगर प्रॉपर आपने न्यूट्रिशन पौधों को दिया है तो पौधों की ग्रोथ प्रॉपर चलती रहेगी। ये उदाहरण के तौर पे मैं बता देता हूँ कि जो साड़ी छोड़ते हैं हम, फसल को एक साल कुछ नहीं लगाते हैं, बिरानी छोड़ देते हैं, जब उसमें हम बारिश के बाद कुछ दिनों तक प्लगिंग करके उसको बहा के सुहागा लगा के जब उसमें फसल उगाते हैं और एक जो तुरंत काट के कोई पहले वाली फसल दोबारा लगाते हैं, तो दोनों में जो पौधों की ग्रोथ होती है उसका दिन रात का फर्क होता है। जो किला खाली छोड़ रखा था आपने, जो जमीन, उसमें पौधे बहुत गति से वृद्धि करते हैं। कारण क्या होता है कि उसमें पोषक तत्वों की संख्या बढ़ चुकी होती है।
दूसरा है प्रजनन। पौधे मतलब अपना सीडलिंग, फ्रूटिंग जो बनाते हैं, उसके लिए भी पौधों को पोषक तत्वों की जरूरत होती है। बहुत सारे ऐसे पोषक तत्व होते हैं जो पौधों में हार्मोन को ट्रिगर करते हैं और हार्मोन ट्रिगर होने के बाद उसमें फल और फूल जो बनते हैं उनकी संख्या कम या ज़्यादा भी पोषक तत्वों की कमी या ज़्यादा होने की वजह से प्रभावित होती है। आगे है जो अन्य जैविक क्रियाएं हैं पौधों की, जैसे भाई उनकी रूट का ग्रोथ होना, जड़ों का ग्रोथ होना, टहनियों का बनना, अच्छा उनके तने का मोटा होना, ये जो सारे जो क्वालिटीज होती हैं, लक्षण जो होते हैं पौधों के, ये जो पोषक तत्व होते हैं उनसे प्रभावित होते हैं। तो इन सभी चीज़ों को जोड़ के उत्तर यही निकलता कि भाई जो पोषक तत्व हैं, जैसे हमारे लिए विटामिन्स की टैबलेट खाते हैं हम, ऐसे ही पोषक तत्व भी पौधों को जरूरी होते हैं। पूरे विटामिन प्रोटीन नहीं मिलते हैं जैसे हमें, हम कमज़ोर रहते हैं, ऐसे ही अगर पौधों को प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिलता है तो पौधे भी कमज़ोर रह जाते हैं। तो पौधों में जो सत्रह पोषक तत्व हैं जिनकी हम बात कर रहे हैं, वो कौन-कौन से हैं और वो कैसे पौधे प्राप्त करते हैं। तो जो पौधों के जो पोषक तत्व हैं वो उनकी क्वांटिटी मतलब कितनी मात्रा में उनको जरूरत होती है, उसके हिसाब से दो भागों में बांटा गया है। पोषक तत्वों का जो पहला पार्ट है वो है मैक्रो तत्व। मैक्रो मतलब ज्यादा मात्रा में जिनकी जरूरत होती है, ये 0.1% और उससे ज्यादा की मात्रा में पाए जाते हैं। ड्राई मैटर मतलब अगर आप पौधे के पत्ते या तने वगैरह को सुखा लेते हैं, उसमें अगर आप उनकी क्वांटिटी, उनकी मात्रा जांचते हैं, अगर 0.1% से ऊपर रहती है तो वो मैक्रो की कैटेगरी में आते हैं, और अगर उससे कम रहती है तो वो माइक्रो तत्व में गुणे गिने जाते हैं। मतलब सूक्ष्म या कम मात्रा में जो न्यूट्रिशन पोषक तत्व होते हैं उनको गिना जाता है। तो पोषक तत्व दो भागों में बांट दिया, आप याद रखना किसान भाइयों, और इनके लक्षण भी बताएंगे हम कि कौन-कौन से पोषक तत्व की कमी से क्या-क्या पौधों में लक्षण दिखाई देते हैं और आप उनकी पूर्ति कैसे कर सकते हो। तो मैक्रो जो तत्व हैं ज्यादा क्वांटिटी वाले, वो दो भागों में डिवाइड किए गए हैं। पहले वो जो आप पानी और हवा से सीधे पौधे को मिल जाते हैं, जिसमें आपको अपनी तरफ से कुछ ज्यादा मतलब कुछ नहीं करना पड़ता ज्यादा। हाँ, कुछ केसेस में ये है कि भाई जहाँ पानी की किल्लत रहती है वहाँ आपको पौधों में पानी देना पड़ता है। तो ये कौन कौन से हैं? कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। ये तीनों हवा में अवेलेबल होते हैं, जिनको पौधा आसानी से पानी और हवा के माध्यम से डायरेक्ट ले लेता है। जो दूसरे पोषक तत्व हैं जो मिट्टी से प्राप्त होते हैं वो हैं nitrogen, phosphorus, potassium, sulphur, calcium and magnesium. तो कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, ऐसे ही नाइट्रोजन भी गैस है, बट परंतु क्या है कि पौधे डायरेक्टली नाइट्रोजन को नहीं ले सकते, वो नाइट्रेट्स की फॉर्म में उसको एब्जॉर्ब करते हैं जड़ों के माध्यम से, और वो जब मिट्टी के थ्रू ही एब्जॉर्ब कर पाते हैं। तो इसलिए आपने देखा होगा जो दाल वाले पौधे वगैरह होते हैं उनमें नाइट्रोजन की जो क्वांटिटी ज़्यादा होती है, इसलिए कहते हैं कि उनको साथ में अगर पौधों के लगाया जाता है तो नाइट्रोजन की जो रिक्वायरमेंट है उसको पूरा कर देते हैं।
तो नाइट्रोजन की जो रिक्वायरमेंट है वो पौधे हवा से प्राप्त ना करके मिट्टी से प्राप्त करते हैं। फास्फोरस और पोटेशियम, तो आपने कई बार देखा होगा एनपीके नाम से भी कई दवाइयाँ आती हैं, तो वो पोषक तत्वों की ज़रूरतों को पूरा अगर नहीं कर पाती है मिट्टी तो हम खाद के रूप में उसको डालते हैं। तो एनपीके इसीलिए नाम होता है, एन नाइट्रोजन को दर्शाता है, पी फास्फोरस को और के पोटेशियम को। तो एनपीके के की जो दवाई आप डालते हो खेतों में, ऐसे ही नहीं डालनी होती, उसके लक्षण देखने पड़ेंगे आपको कि क्या आपके पौधे को उनकी ज़रूरत है, क्या पौधे में वो लक्षण दिखाई दे रहे हैं कि आपको एनपीके देने की ज़रूरत है या नहीं है। तो ये सभी समझ के आप अपने खेतों में जो दवाई वगैरह है, फर्टिलाइज़र वगैरह है, वो डाल सकते हैं। जी अगर आपकी ज़रूरत है और आप डाल रहे हैं तो फसल अच्छी होगी, ज़रूरत नहीं है फालतू में डाल रहे हैं तो आपका खर्चा बढ़ेगा। तो ओवरऑल आपको क्या है कि समझ होनी सबसे ज़रूरी है। तो उससे आगे चल के आएगा माइक्रो तत्व। माइक्रो तत्व होते हैं, ये भी मिट्टी से ही प्राप्त होते हैं, परंतु इनकी जो रिक्वायरमेंट होती है वो पौधों को बहुत ही कम होती है, माइक्रोग्राम्स में, एमजी में इनकी रिक्वायरमेंट होती है। तो इसमें जो पौधों के जो तत्वों के नाम है boron, chlorine, copper, iron, manganese, molybdenum, nickel and zinc. ये जो आठ एलिमेंट हैं, जो एलिमेंट हैं आठ, ये माइक्रो मतलब कम क्वांटिटी में इनकी ज़रूरत पड़ती है। इनको ट्रेस एलिमेंट भी बोला जाता है, मतलब इनकी ज़रूरत बहुत ही कम होती है पौधे को, लेकिन इनकी कमी होने से पौधे की ग्रोथ और उसकी फल देने की क्षमता प्रभावित होती है। तो इसलिए जो ये सत्रह पोषक तत्व हैं, इनका आपके खेत की मिट्टी में पौधे के लिए बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है। दूसरा ये कि जो हर फसल होती है उसका डाइट लेने का पैटर्न अलग रहता है। कपास में न्यूट्रिशन थोड़ा सा अलग ज़रूरत होती है, गेहूं में थोड़ा अलग, मक्का में अलग, चने में अलग। तो इस तरह से आप अपनी फसल की थोड़ी सी समझ ले सकते हैं। उस पे भी अगर आप भाई कहेंगे तो हर फसल के लिए क्या-क्या डाइट की रिक्वायरमेंट होती है वो भी हम आने वाले टाइम में वीडियो बना देंगे। वो आप पे डिपेंड करता है, आप कमेंट करके हमसे रिक्वेस्ट कर सकते हैं। तो अगर अच्छी चलती है तो हम ये सीरीज कंटिन्यू कर देंगे, education part one, part two, part three ऐसे करते हुए हम इसको कंटिन्यू कर देंगे। तो किसान भाइयों आगे है पौधे पोषक तत्वों को कैसे ग्रहण करते हैं। तो हम ऐसे ही डाल दिया अपने खाद के रूप में, ऐसे फेंक दिया तो उसका एब्जॉर्प्शन नहीं हो पाएगा, पौधे उसको ग्रहण नहीं कर पाएंगे, जिसकी वजह से क्या होगा, आपने फसल में जो खाद या जो पोषक तत्व डाले वो एब्जॉर्ब नहीं है तो वो वेस्ट हो जाएंगे और पौधे पे फर्क प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो इसलिए ये भी आपको समझ होना जरूरी है कि पौधे उसको ग्रहण कैसे करते हैं।
तो सभी कहेंगे कि भाई पौधे ग्रहण तो जो इसकी जड़ें होती हैं उसी से करते हैं, बिल्कुल सही बात है। पौधे न्यूट्रिशन का जो एब्जॉर्प्शन करते हैं उसको ग्रहण करते हैं वो जड़ों के माध्यम से ही करते हैं। पौधे की जड़ जितनी अच्छी ग्रोथ होगी, अच्छी फैली होंगी, उतना ही अच्छा वो एब्जॉर्प्शन कर पाएंगी। जो जड़ें होती हैं उनके ऊपर थोड़े थोड़े वाइट वाइट कलर के आपने पतली पतली जड़ें होती हैं, मेनली एब्जॉर्प्शन का काम वही करती हैं जिनको रूट हेयर, रूट के जड़ों के बाल कहा जाता है, वही मुख्य रूप से उसका एब्जॉर्प्शन करती हैं, क्योंकि सरफेस एरिया बढ़ जाता है और एब्जॉर्प्शन भी उसके अकॉर्डिंगली बढ़ जाती है। दूसरा क्या होता है कि उसके साथ में कई बार जड़ों के साथ में फंगस लगी होती है, वो भी सिम्बायोसिस के माध्यम से वहाँ पे मतलब परजीवी दोनों, जिनमें दोनों को फायदा होता है उसको सिम्बायोसिस जो मेथोडोलॉजी बोला जाता है, उसमें वो जीवित रहती है। पौधे को ही फायदा होता है, उसको ही फायदा होता है। पौधा उसके चिपके हुए न्यूट्रिशन को एब्जॉर्ब कर लेता है और वो पौधे की जड़ों से उसके रिक्वायरमेंट की जो चीजें हैं वो लेती रहती है। तो जो पौधे में पोषक तत्व ग्रहण करने की प्रक्रिया है वो है एक तो डायरेक्ट मेथड जो हमने बता दिया, सीधा हवा और पानी के माध्यम से, वो है कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन को एब्जॉर्ब करने की प्रक्रिया। जो आगे आया वो है डिफ्यूजन, प्रसार प्रक्रिया। इसमें जो पॉजिटिव आयंस होते हैं उसको पौधे ग्रहण करते हैं। इसमें क्या होता है, डिफ्यूजन प्रोसेस क्या कहती है कि जो जड़ों के बाल मिट्टी के संपर्क में आते हैं तो उसमें क्या होता है डिफ्यूजन मेथड में, जो प्रसार प्रक्रिया उसमें कि भाई मिट्टी में जो क्वांटिटी वो ज़्यादा रहेगी और जड़ों पे क्योंकि पौधा बीच बीच में खाता रहता है तो वो कम होती जाएगी, तो ज़्यादा से कम की तरफ भागेगा। उदाहरण के तौर पर जब आप पंप से हवा भरते हैं तो पंप में प्रेशर बनता है और हवा बैलून में, गुब्बारे में या जो फुटबॉल या टायर में भरी जाती है। इसका मतलब क्या हो गया, डिफ्यूजन, हायर प्रेशर की तरफ से कम प्रेशर की तरफ चीज़ों का जाना, वो डिफ्यूजन माध्यम आपको उदाहरण के तौर पे मैंने बताया है। इसको साइंटिफिकली बिल्कुल उसको मत मान लेना, कल कोई कोई कमेंट करे भाई ये ये दे दिया, खाली उदाहरण के तौर पे मैं आपको छोटी छोटी चीज़ें समझा रहा हूँ। आगे है मास फ्लो। मास फ्लो जिसको जन प्रवाह प्रक्रिया बोला जाता है, एनएसबी, नाइट्रोजन, सल्फर और बोरोन इसके माध्यम से प्रभावित होते हैं। इसमें क्या होता है कि एक फ्लो बन जाता है, मास फ्लो, मतलब एक तरह से खींचने वाला, जैसे एक पत्ते उधर से पानी का प्रवाह जो बनता है ना, पानी की तरह, तो पानी में घुलनशील जो एलिमेंट्स होते हैं उनको एब्जॉर्ब करके पत्ते अपनी तरफ खींचते हैं, तो उसमें नेचुरली जड़ों के माध्यम से उसमें चला जाता है। आगे का जो मेथड है वो रूट इंटरसेप्शन, जड़ अवरोधन, जिसमें डायरेक्टली रूट्स जो हैं मिट्टी पे लगे जो न्यूट्रिशन होते हैं उनको एब्जॉर्ब कर लेती हैं। तो ये मुख्य रूप से चार माध्यम होते हैं जिनमें पौधे पोषक तत्वों को ग्रहण करते हैं। तो आप कौन सा जो खाद है, न्यूट्रिशन है, वो डाल रहे हैं, तो वो आपको पता होना चाहिए कि आपको कुछ जो न्यूट्रिशन है वो डायरेक्टली पत्तों से भी ले लेते हैं। आप स्प्रे करोगे तो पत्तों के जो पोर्स होते हैं, जो छेद होते हैं, उनके थ्रू भी एब्जॉर्प्शन हो जाता है। तो आपको पता होना चाहिए कि अगर आप भाई नाइट्रोजन दे रहे हो तो आपको कहाँ देनी है, सल्फर दे रहे हो तो आपको जड़ों के पास देनी है, कैल-, कैल्शियम वगैरह देने तो आपको ऊपर मिट्टी के देने हैं, नीचे देने हैं। तो इस तरह से आपको आइडिया हो जाएगा। जब हम एक एक जो पोषक तत्वों के बारे में आगे वीडियो बनाएंगे तो उसको पौधे को देने की प्रक्रिया उस पर भी बात करेंगे। आगे है पौधों में पोषक तत्वों की कमी के लक्षण। आपको कैसे पता लगेगा कि जो आपके पौधे हैं उसमें पोषक तत्वों की कमी हो गई है, तो उसमें आपको लक्षण दिखाई देंगे। जैसे अगर किसी बच्चे को प्रॉपरली माँ ने दूध नहीं पिलाया है या अच्छा खाना नहीं खा रहा है तो आपको लक्षण क्या दिखा, लड़का कमजोर दिखेगा, उसकी जो है जो शरीर की जो संरचना है वो छोटी रह जाएगी, मतलब उसकी ग्रोथ प्रॉपर नहीं रहेगी। हो सकता है छः साल का लड़का दूसरा उससे डबल हाइट का लगे। तो ये जैसे इंसानों में लक्षण होते हैं ऐसे पौधों में भी लक्षण दिखाई देते हैं। वो है जैसे पौधा कमजोर दिखाई देगा आपको, दूसरा पत्ते पीले सूखने लगेंगे, पौधे की वृद्धि रुक जाती है, मतलब ड्वार्फिज्म आ जाता है, फल फूल कम लगने लगते हैं और जो पैदावार होती है वो भी आपकी कम हो जाती है। तो ये जो पौधा है आप इसमें देख पा रहे हैं, इसको तीन पार्ट्स में डिवाइड किया है, जो सोडियम, पोटासियम और जो फास्फोरस, मैग्नीशियम और मोलिब्डेनम की जो कमी होती है वो पौधे के जो निचले हिस्से में जो पत्ते होते हैं पुराने वाले, उनमें अगर कुछ बदलाव हो रहा है, पीले पड़ रहे हैं, सूख रहे हैं, तो वो उनकी कमी से होगा। मिडल जो लीव्स होते हैं बीच के, नए और पुराने के बीच के, वो होते हैं जिंक की कमी से, और न्यू लीव्स जो नए पत्ते आते हैं वो होते हैं सल्फर, कॉपर, आयरन और मैंगनीज की कमी से। और जो ग्रोइंग टिप्स होती हैं, पत-, जो पौधे की जो चोटी होती है वो कैल्शियम और बोरोन की वजह से प्रभावित होती है। तो इस पौधे के तीन भाग में जो प्रभाव आप फील करते हैं एक जैसा ही लगता है, तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कौन-कौन से न्यूट्रिशन की आपके पौधों में कमी है। मतलब पौधे को देख के ही आप खुद समझ सकते हैं। ये अपने आप में बहुत अच्छी चीज़ है, बहुत ज़रूरी है। इन सभी के होने से आप किसी साइंटिस्ट की या किसी एग्रीकल्चर ऑफिसर की वेट करने की जरूरत नहीं है। आप अपना पौधे के लक्षण दूसरे को बताओगे तो भी वो आपको अच्छी दवाई बता सकता है। तो ये कुछ मैंने फोटो लगाए हैं जो पोषक तत्वों की कमी से दिखाई दे रही है। ये जो पौधा सोयाबीन का है, इसमें आयरन की कमी की वजह से जो ऐसे लक्षण दिखाई दे रहे हैं आपको, पीला जो पड़ गया है सोयाबीन का पौधा, तो ये आयरन की कमी की वजह से हुआ है।
ये जो है ये मक्का का पौधा है और ये नाइट्रोजन की कमी की वजह से आप देखोगे कि पत्ता जो तने के पास में वहाँ से भी जला जला आपको फील हो रहा है, बीच का जो हिस्सा है वो पीला पड़ गया है। तो ये जो लक्षण है वो नाइट्रोजन की कमी से मक्का के पौधे में आपको नज़र दिखाई देंगे, नज़र आएंगे। ऐसे अगर आपको लक्षण दिखाई देते हैं तो आपको नाइट्रोजन अपने पौधों में ज़रूरत के हिसाब से देना चाहिए। आगे है ये कपास का पौधा है जिसमें पोटासियम की कमी से ये पत्ते जले हुए आपको नजर आ रहे होंगे। तो इस तरह के अगर आपको कपास में लक्षण दिखाई देते हैं तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि आपकी जो कपास है उसमें पोटासियम की कमी है और अगर आपको इसको दूर करना है तो पोटासियम आपको इसमें डालना पड़ेगा। तो किसान भाइयों, इसी के साथ आज का सेशन है वो ख़त्म हुआ है, क्योंकि अभी 15-16 मिनट की ऑलरेडी वीडियो बन चुकी है और अगर हम इसको कंटिन्यू करते हैं तो बहुत लंबी हो जाएगी। तो अगर किसान भाई एक एक पोषक तत्व मतलब नाइट्रोजन का अलग, फास्फोरस का अलग, पोटासियम का अलग, मैग्नीशियम का अलग, कैल्शियम का अलग, सल्फर का अलग, अगर आप ऐसे हर एक एक पोषक तत्व का अलग अलग वीडियो चाहते हैं, डिटेल्ड में वीडियो डाल दूंगा। अगर आप कमेंट बॉक्स में अगर आपको लगता है कि हाँ ये ज्ञानवर्धक है, आपके काम की चीज़ है, तो हम इस पे आने वाले टाइम में वीडियो बनाते रहेंगे। अदरवाइज़ इस सेशन के साथ हम न्यूट्रिशन का जो बेसिक नॉलेज है वो पूरा कर दिया है। तो इसी के साथ हम आज का वीडियो समाप्त करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो कृपया करके आप वीडियो को लाइक ज़रूर किया करिए और शेयर ज़रूर करें, क्योंकि काफ़ी मेहनत और काफ़ी समय समय इन्वेस्ट करने के बाद ही एक वीडियो बनके तैयार होता है। और अगर आपको लगता है कि आपके लिए फ़ायदेमंद है तो ये नॉलेज की जो इसमें वीडियो में जो डिटेल दी गई है वो पढ़ने वाले बच्चों के लिए भी काम के एग्जाम में भी आती हैं। आप अपने बच्चों को भी शेयर कर सकते हैं, उनको दिखा सकते हैं, अपने साथियों को भी भेज सकते हैं। और जो ये पूरा एकेडमिक सेशन रहेगा ये बच्चे, बूढ़े, जवान सभी के काम का है। इसमें सभी के काम में आने वाले इसमें नॉलेज के जो ज़रूरत की जो चीज़ें हैं वो इसमें शेयर की जाएंगी। तो किसान की, किसान को नॉलेज होना फसलों के बारे में, न्यूट्रिशन के बारे में बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर पढ़ेगा किसान तो ही देश बढ़ सकता है। पढ़ेगा किसान तो बढ़ेगा किसान, और किसान की प्रगति होगी तो देश की उन्नति होगी। तो इसी के साथ हम वीडियो समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।